हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ बहुत ही अहम अपडेट है और ज़रूरी अपडेट है। अच्छी बात यह है कि जो भी अपडेट है वो सबकी सब पॉजिटिव अपडेट हैं। तो पहली अपडेट दोस्तों इंडिया में टूरिस्ट वीज़ा के हवाले से है। तो केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नागर विमानन मंत्रालय, इसके अलावा पर्यटन मंत्रालय और विभिन्न राज्य सरकारों से विचार विमर्श करने के बाद टूरिस्ट वीज़ा को OPEN करने का फैसला किया है 15 अक्टूबर से। तो जो भी विदेशी पर्यटक भारत में आना चाहते हैं तो वो अब 15 अक्टूबर से आ सकते हैं, वीज़ा सर्विस रिज्यूम हो जाएगी इंडिया में। लेकिन अभी उन्हीं विदेशी पर्यटकों को इंडिया में आने की इजाज़त होगी जो लोग चार्टर विमान से आएंगे। अभी नॉर्मल फ्लाइट से आने वालों की इजाज़त नहीं होगी, उनको 15 नवंबर से इजाज़त दी जाएगी। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फैसला किया है। तो भारत में कोरोना के हालात भी स्थिर हैं। औसतन जो केस आ रहे हैं, जो एवरेज केस आ रहे हैं, वो हर दिन लगभग अट्ठारह हज़ार, बीस हज़ार, बाईस हज़ार ऐसे करके केस आ रहे हैं। तो इस लिहाज से अच्छा संकेत है और भारत सरकार ने फैसला किया है कि टूरिस्ट वीज़ा को अब रिज्यूम किया जाए, क्योंकि मार्च 2020 से जब से कोविड 19 की वजह से लॉकडाउन लगा, उसके बाद वीज़ा सस्पेंड हुए, वो बढ़ता गया। तो अब फिर भारत सरकार ने फैसला किया है कि टूरिस्ट वीज़ा को OPEN किया जा रहा है 15 अक्टूबर से। तो जो चार्टर फ्लाइट से आना चाहेंगे 15 अक्टूबर से वो टूरिस्ट वीज़ा पर आ सकते हैं। इसके अलावा नॉर्मल फ्लाइट से 15 नवंबर से लोग आ सकेंगे भारत में पर्यटन के लिहाज से। इसके अलावा कई और अन्य तरह के वीज़ा भी OPEN किए जाएंगे। ये एक अच्छा संकेत है कि 15 नवंबर से नॉर्मल फ्लाइट वाले भी इंडिया में आ पाएंगे। मतलब साफ है कि जो बार बार इंटरनेशनल कमर्शियल फ्लाइटों पर पाबंदी लग रही है वो अगले महीने से हटने की पूरी संभावना है। बहरहाल दोस्तों, ये भारत में टूरिस्ट वीजा के हवाले से खबर है कि 15 अक्टूबर से टूरिस्ट वीजा भारत सरकार शुरू करने जा रही है। अगली अपडेट दोस्तों, इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान जो कोविशील्ड वैक्सीन को लेकर, वैक्सीन सर्टिफिकेट को लेकर, 10 दिन क्वारंटीन को लेकर जो बवंडर मचा था उसको लेकर है। तो ये बवंडर अब शांत होता हुआ लग रहा है, ये तूफान अब थमता हुआ लग रहा है, क्योंकि ये जो पूरा विवाद था वो कोविशील्ड वैक्सीन को लेकर था, वैक्सीन सर्टिफिकेट को लेकर था। शुरू में इंग्लैंड ने कोविशील्ड वैक्सीन को मान्यता नहीं दी, उसके बाद जब कोविशील्ड वैक्सीन को मान्यता दी तो वैक्सीन सर्टिफिकेट को लेकर पेच फंसा दिया और कहा कि 4 अक्टूबर से इंडिया से आने वाले लोगों को क्वारंटीन होना पड़ेगा 10 दिन, तो 10 दिन क्वारंटीन भी शुरू कर दिया 4 अक्टूबर से। उसके बाद भारत सरकार ने इंग्लैंड पर पलटवार किया, उस पर दबाव बनाया और आदेश जारी कर दिया कि इंग्लैंड से इंडिया में आने वाले लोगों को 10 दिन क्वारंटीन किया जाएगा, भले ही वो वैक्सीन की दोनों डोज ही लगवाकर क्यों ना इंडिया में आ रहे हो। तो ये विवाद काफी आगे बढ़ गया था, लेकिन ये विवाद अब थम गया है, ये बवंडर अब शांत हो गया है, ये तूफान अब पूरी तरीके से शांत हो गया है, क्योंकि इंग्लैंड सरकार ने भारत सरकार के दबाव के बाद अपने कदम पीछे खींच लिए हैं और 10 दिन क्वारंटीन नियम हटा लिया है। उन्होंने कहा ठीक है, आप कोविशील्ड वैक्सीन की दोनों डोज लगवा कर आ रहे हैं तो 11 अक्टूबर से सुबह चार बजे से ये नियम लागू हो जाएगा कि भारतीयों को 10 दिन क्वारंटीन नहीं होना पड़ेगा इंग्लैंड में अगर वो कोविशील्ड वैक्सीन की दोनों डोज लगवा कर जा रहे हो तो। तो ये इंडिया और इंग्लैंड के दरमियान जो वैक्सीन सर्टिफिकेट को लेकर, कोविशील्ड वैक्सीन को लेकर, दस दिन क्वारंटीन को लेकर पूरा विवाद था, तो ये विवाद अब खत्म हो जाएगा ग्यारह अक्टूबर से। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया और ओमान के दरमियान फ्लाइट को लेकर है। तो इंडिया और ओमान के दरमियान अभी भी सीमित संख्या में फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं, जिसकी वजह से फ्लाइटों की टिकट बहुत महंगे हैं। अब एयर इंडिया एक्सप्रेस ने अपने फ्लाइट के शेड्यूल जारी कर दिए हैं मार्च 2022 तक के लिए। फ्लाइटें बढ़ाई भी जा रही हैं लगातार। जो एयर इंडिया ने फ्लाइट के शेड्यूल जारी किए हैं, जो एयर इंडिया एक्सप्रेस ने फ्लाइट के शेड्यूल जारी किए हैं, उसमें मैंगलोर से, इसके अलावा कोझिकोड से, हैदराबाद से, कोची से, दिल्ली से, लखनऊ से, कन्नूर से, तिरुवनंतपुरम से, त्रिची से, तो तमाम तर जगहों से एयर इंडिया एक्सप्रेस ने अपनी फ्लाइट की बुकिंग OPEN कर दिया है, शेड्यूल जारी कर दिया है। तो अगर आप एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट से लखनऊ से ट्रेवल करना चाहते हो, मस्कत के लिए, दिल्ली से, मुंबई से या और जगहों से ट्रेवल करना चाहते हैं तो आप ट्रेवल कर सकते हैं। अगर आप वहां से वापस आना चाहते हैं तो भी एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइटें अवेलेबल हैं, उसकी बुकिंग OPEN कर दी गई है। तो ये इंडिया और ओमान के दरमियान एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से जो फ्लाइट की बुकिंग OPEN की गई है उसको लेकर अपडेट थी दोस्तों। बहरहाल अभी इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान कोई बड़ी अपडेट नहीं आई है। उन लोगों के लिए जो लोग वैक्सीन की दोनों डोज इंडिया में लगवा चुके हैं उनके लिए अपडेट का दोस्तों इंतजार है। लेकिन जिस तरीके से पाबंदियां, कई सारे देश लगातार पाबंदियों को हटा रहे हैं, अच्छी न्यूज अब सुनने को आ रही है, तो बहुत लंबा अरसा अब इंतजार करना नहीं पड़ेगा, ऐसा साफ लग रहा है। उनके लिए जल्द से जल्द कोई अपडेट आ सकती है। बहरहाल इस पर कोई अपडेट होगी दोस्तों तो वो आप तक शेयर की जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।